हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे REET level 1 के सिलेबस के बारे में। 2022 का सिलेबस दोस्तों अभी तक नहीं आया है, 2021 के सिलेबस के ही आधार पर हमें तैयारी करनी है। और दोस्तों सुनने में आ रहा है कि छठी से लेकर आठवीं तक की जो बुक्स हैं उनका प्रारूप चेंज करने की प्रक्रिया जो शुरू हो गई है। हो सकता है दोस्तों आपके reet 2022 का सिलेबस में भी कुछ बदलाव हमें देखने को मिले, बट दोस्तों ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलेंगे, तो इसलिए आपको ज़्यादा चिंता की कोई बात नहीं है। आपको 2021 का सिलेबस देखते हुए ही उसी के अनुसार अपनी तैयारी जो है स्टार्ट कर देनी है। जैसे ही कुछ चेंजेस होंगे या कोई भी चेंजेस की अपडेट आएगी तो आपको हमारे चैनल पर अपडेट दे दी जाएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर से कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए, हमें एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि आपका जो बाल विकास है और ईवीएस यानी कि पर्यावरण अध्ययन है और मैथमेटिक्स, तीनों जो सब्जेक्ट हैं वो सभी के लिए सेम रहेंगे। बट यहाँ पर देखिए लैंग्वेज 1 और लैंग्वेज 2 में दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा ध्यान में रखना है कि लैंग्वेज टू, लैंग्वेज 1 अगर आपने हिंदी ली है तो लैंग्वेज 1 की हिंदी ही आपको देखनी है। लैंग्वेज 2 अगर आपने इंग्लिश ली है तो लैंग्वेज 2 की इंग्लिश देखनी है। लैंग्वेज 1 अगर आपने इंग्लिश ली है तो उसकी इंग्लिश देखनी है। लैंग्वेज 2 अगर आपने हिंदी ली है तो उसकी वो हिंदी देखनी है। क्योंकि दोस्तों सिलेबस में काफ़ी सारे चेंजेस हैं, जो पॉइंट्स हमें पढ़ने हैं सिर्फ वही पढ़ने हैं। ज़्यादा आप देखिए लेवल 1 में आपने हिंदी ले रखी है और आप लेवल 2 की हिंदी देख रहे हैं तो फिर उससे दोस्तों आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। तो यहाँ पर देखिए सिलेबस में आपको दिखा देता हूँ। अब एक एक दोस्तों मैं पढ़ पढ़ के आपको सुनाऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। इसकी PDF जो है मैं डिस्क्रिप्शन में, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेंगे, टेलीग्राम पर PDF इसकी प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप वहाँ से इसकी PDF डाउनलोड करके आप आराम से अपने हिसाब से देख लेंगे। देखिए पहला जो है बाल विकास एवं शिक्षण विधियाँ यानी कि सीडीपी। सीडीपी आपके 30 प्रश्न होंगे, 30 नंबर के, और ये सारे इसके टॉपिक्स हैं जो भी आप देख लेंगे वीडियो को पॉज करके, या फिर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेंगे तो वहाँ पर मैं आपको PDF अवेलेबल करवा दूंगा। यहाँ पर देखिए लेवल 1 के लिए फर्स्ट वो है इंग्लिश में, यहाँ पर है इंग्लिश में, इंग्लिश में अगर आप देखना चाहते हैं तो इंग्लिश में देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर आ गया है कि खंड 2 है, भाग 1 हिंदी है, लेवल 1 की हिंदी है यहाँ पर। यहाँ पर है लेवल 1 की इंग्लिश लैंग्वेज 1, यहाँ पर है लैंग्वेज 1 के रूप में भाषा संस्कृत, भाषा प्रथमा। और आगे यहाँ पर आ गई है लेवल 1 में रूप में लैंग्वेज 1 के रूप में उर्दू आ गई है। अगर आप उर्दू लेना चाहते हैं तो उर्दू ले सकते हैं। यहाँ पर आ गई है भाग 1 के लिए लैंग्वेज 1 सिंधी आ गई है। और यहाँ पर है भाग 1 पंजाबी आ गई है। लेवल लैंग्वेज 1 की बात हो दोस्तों अभी तक हो रही है। यहाँ पर लैंग्वेज 1 में यहाँ पर गुजराती आ गई है।
और यहाँ पर आगे चलें तो लैंग्वेज टू हिंदी यहाँ पर आ गई है। अगर आपने लैंग्वेज टू हिंदी ले रखी है तो यहाँ पर देखनी है, और अगर लैंग्वेज वन हिंदी ले रखी है तो ऊपर वहाँ पर अभी पीछे हमने देखा था, सही है। और ये आ गई है लैंग्वेज टू इंग्लिश। ज़्यादातर स्टूडेंट्स दोस्तों क्या करते हैं कि लैंग्वेज वन हिंदी लेते हैं और लैंग्वेज टू इंग्लिश लेते हैं, तो लैंग्वेज टू की इंग्लिश ये है तो आपको यहाँ पर देखना है, सही है। और यहाँ पर आ गई है लैंग्वेज टू की संस्कृत, और यहाँ पर आ गई है लैंग्वेज टू की उर्दू, और आगे आ गई है लैंग्वेज टू की सिंधी, और इससे आगे है लैंग्वेज टू की पंजाबी, अब इससे आगे है लैंग्वेज टू के लिए गुजराती, और इससे आगे यहाँ पर आ गई है गणित, जो कि सभी के लिए सेम है। तीस नंबर का पेपर होगा, तीस क्वेश्चन होंगे, एक नंबर का एक क्वेश्चन आपके होने वाला है। मैथमेटिक्स इंग्लिश में अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो यहाँ पर इंग्लिश देख लेंगे। अब आ जाता है पर्यावरण अध्ययन। पर्यावरण अध्ययन में दोस्तों तीस क्वेश्चन हैं, तीस नंबर के हैं, एक क्वेश्चन एक नंबर का यहाँ पर होने वाला है। सारे टॉपिक्स आप यहाँ पर देख लेंगे। और ये है यहाँ पर इंग्लिश मीडियम से है तो यहाँ पर इंग्लिश में भी यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है। तो सारा कुछ आप पेपर यहाँ पर देख लेंगे। सिलेबस को देखते हुए आपको सारे पॉइंट जो हैं, या तो आप सिलेबस की PDF प्रिंट करवा लेंगे या फिर आप इसे सेव करके रखेंगे। जो जो पॉइंट्स इसमें दे रखे हैं सिर्फ उन्हीं पर आपको डिटेल में जानना है, बाकी किसी अन्य टॉपिक पर आपको नहीं जाना है। और लैंग्वेज वन अगर आपने हिंदी ले रखी है तो सिर्फ लैंग्वेज वन की हिंदी ही देखनी है आपको, लैंग्वेज टू की हिंदी से आपका कोई लेना देना नहीं है। और अगर लैंग्वेज टू आपने इंग्लिश ले रखी है तो लैंग्वेज टू की इंग्लिश पर ही आपको फोकस देना है, लैंग्वेज वन की इंग्लिश में आपको नहीं जाना है। सही है, ये बात यहाँ पर क्लियर हो गई है। और ईजी कौन सा रहेगा लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू में? तो लैंग्वेज वन दोस्तों हम हिंदी लेते हैं तो वो ईजी पड़ती है, और लैंग्वेज टू हम यहाँ पर इंग्लिश लेते हैं, संस्कृत लेते हैं तो वो यहाँ पर ईजी रहती है। अगर लैंग्वेज टू हम यहाँ पर हिंदी लेंगे तो वो थोड़ी सी हार्ड यहाँ पर पड़ती है, और फिर आप अपने हिसाब से वहाँ पर देख लेंगे, जो आपको ईजी लगे वो आप ले सकते हैं। चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, और इसकी PDF जो है सिलेबस की वो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर देंगे, वहाँ से PDF आप इसकी ले पाएंगे।